इन दिनों दो चीज़े काफी जादा परिशानी सी बन चुकी हैं जी हाँ कह सकते हैं जी का जंजाल बन चुकी हैं ये दोनों चीज़ें सबसे पहले है मोमो वाटसेब और दूसरा है कीकी चैलेंज लोग इन दोनों चीज़ों के पीछे काफी जादा पर चुके हैं और अपनी जान भी गवा रहे हैं इन दोनों चैलेंज की वजह से आपको बता दें कि आपको याद होगा कि ब्लू वेल ने पिछले साल लेटिन अमेरिका देशों समित भारत में भी लोग की नीद उड़ा दी थी इस चैलेंज में बच्चों समित कई लोग की जान चली गई थी बता दें कि सोशल मीडिया पर तो आज कल किकी चैलेंज का ज अपने वीडियो सोशल मीडिया पर अप्लोड किये वहीं मोमो वाट्स अपने भी अमेरिकी देशों में लोग की नीद उड़ा दी है धीरे-धीरे सोशल मीडिया पर वाइरल हो रहे हैं यह लोग के लिए परिशानी का सबक बंते जा रहे हैं चलिए सबसे पहले हम आपको कोड जपान का है और जैसे ही यूजर्स इस कांटेक को अपने फोन में सेफ करते हैं तो एक बड़ी आँख वाली लड़की की फोटो भी आती है वह फोटो काफी ज़्यादा ड्रावनी है यह वी दावा किया रहा है कि जो इस प्रोफाइल नंबर से बात करता है वह ब्लू की चैलेंज एक कैनेडियन रेप सिंगर का गाना है और इस गाने को यूट्यूब पर अब तक 8.2 करो व्यूज मिल चुके हैं और सिखी नामक एक कॉमेडियन इस चैलेंज की शुरुवात की थी चैलेंज को पूरा करने के लिए गाड़ी में एक आदमी बैठा होता है जो क में यह गाना भी बज़रा होता है कि की ट्यू लफ मी उसकी वीडियो गाड़ी चलने वाला ही बनाता है चैलेंज पूरा करने के बाद बहार नाशने वाले व्यक्ति को कूट कर चलती गाड़ी में अंदर बैठना होता है तब ही इस चैलेंज को पूरा माना दाता है पुलि को खतरनाक डांस टेप ना करने और साफधानी बरतने की सलहा दी जा रही है वो लोग को सोशल मीडिया के जरिये चतावनी भी दे रहे हैं इसे कविल युवा ही नहीं बर्कि छोटे बच्चे भी करने में लगे वे हैं जिससे की काफी ज़दा परिशानी हो रही है पुलिस को और लोग को भी सलहा तो यही दी जा रही है कि इन दोनों ही चैलेंजस से दूर रहे हैं ताकि अपने जान को सेफ कर चके यानि कि अपने लाइफ को सेफ कर चके और साथ ही दूसरों की लाइफ को भी बचा सके नेक्स्ट नाइन टेक्स से हिमानशी की रिपोर्ट अगर आप भी बनना चाहते हैं एंकर और रिपोर्टर, पीजियो एडिटर, कैमरा मैं या पर स्क्रिप्ट राइडर तो हम इस संपस करें